हाई गाईस में मेडिसीन नोल चैनल में आपको सब्सक्राइब आपको क्लैब एक्टेम 1.2 गराम इंजिशन के बारे में बताऊँगा जैसे कि आप देख रहे हैं क्लैब एक्टेम 1.2 गराम इंजिशन टू कॉमिनेशन से बना हुआ है क्लैब एक्टेम 1.2 गराम इंजिशन एक जैनिक दबा है और इस दबाई का परियोग मुक्के रूप से शरीर में कहीं भी चोट लग जाए या फ्रेक्चर हो जाए या जखम बन जाए तो इस दबाई का परियोग कर सकते हैं और इसके अलाबा भीविन परकार के वैक्टेम इंफेक्शन की लाज में भी किया जाता है जैसे की आखना, कान में इंफेक्शन, फैपडो में इंफेक्शन, गले में इंफेक्शन, टॉंसिलिटीज, नीमोनिया, दातों में प्रोब्लम जैसे खुनाना, मसूडों में सूजन, तौचा में इंफेक्शन, बलेड में इंफेक्शन, रीप्रोडिक्टिव और्गेंस, एनि जन्नाग में इंफेक्शन, मुतरशाय में इंफेक्शन, बुखार और खासी की इलाज में भी इस दवाई के इस्तिमाल कर सकते हैं So guys, अब मैं इसके साल्ट के बारे में बताऊंगा, एमोकसिलीन साल्ट कैसे काम करता है Emoxacillin एक एंटीवाईटिक है जीवानू की सैल बॉल पर हमला करके वेक्टरिया को नश्ट करता है जिससे शंकमर के इलाज में मदद मिलती है और Potassium Clobulinate Salt कैसे काम करता है Potassium Clobulinate ये एंटीवाईटिक दबाव को निश्करे करने के लिए वेक्टिरिया द्वारा उत्पादीत एक एंजाइम वीटा लेक्टामेज को अबरोध करने का काम करता है जिससे शंकर्ण के एलाज में मदद मिलती है So guys, इस दवाई के कोई सामने साइटिफिक्स देखने को मिल सकते हैं जैसे की उल्टी, उपकाई, पेड़ दर्द, दस्त और तौचा पर लाल चकते हो सकते हैं एक दिस पर कोई भी समझता हो तो अपने डॉक्टर को बताए So guys, इस दवाई को दिने से पहले कोई साब देने बढ़ने चाहिए जैसे की हार्ट, लीवर, किड्नी, एलर्जी, एल्कॉलिज दिस वाले पेशेंट और गर्विती महिलाए और इस तनपान करवाने वाली महिलाओं को इस दवाई को देने से पहले आप भी डॉक्टर की सला जरूर ले So guys, डोज के बारे हैं बात कर रहे तो Amoxucilene 20 या 25 mg परकेगी साफ से दे सकते दिन में में दो बार और Potassium Cl exams 2.5 mg परकेगी साफ से दे सकते दिन में में दो बार और addition A hebben Passion को दिन में 2 बार लगा सकते हैं खाना-费ाने के बाद वो भी आई वी तो गाईस आपको निवर्शन कैसे लगा अच्छा लगा तो प्रीज लाइक सब्सक्राइब और बेल के अंदा बाद दिजिए धन्यवाद